नमस्कार साथियों, यूएई ने कुछ यूएई से रिलेटेड हम बात करेंगे कोरोना अपडेट के बारे में। कल की डेट में जी हाँ साथियों, 26 अक्टूबर 27 अक्टूबर को यूएई सरकार ने कुछ कोरोना पीसीआर रिपोर्ट के बारे में कुछ परिवर्तन किया है। 60 कंट्री ऐसी हैं जिनको कोरोना की रिपोर्ट अपने देश से लेने की आवश्यकता नहीं है। यूएई सरकार में दो ऑप्शन दे रखे हैं, एक आप 96 आवर्स पहले की रिपोर्ट लेके साथ आइए, दूसरा आपका एयरपोर्ट पे मेडिकल होगा, ठीक है। लेकिन 60 कंट्रीज ऐसी हैं जिनको मेडिकल रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। कुछ कंट्री ऐसी हैं जिनमें दोनों मेडिकल की ज़रूरत रहेगी। कुछ छूट दी गई है कुछ लोगों को जिनमें मेडिकल की ज़रूरत भी नहीं है, वो सीधे आ सकते हैं यूएई में। जी हाँ, और कुछ जैसे एजुकेशन से रिलेटेड आ रहे हैं तो पूरी जानकारी हम बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो कर लें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड साठ कंट्री के बारे में नाम मैं बता दूं, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं।
सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिल
इन कंट्रीज़ के लोग अगर यूएई में आते हैं तो वो वहाँ से रिपोर्ट लेके आने की उनको ज़रूरत नहीं, अपने देश से सीधा वो आएँ एयरपोर्ट पे, उनका जो आप लोगों का होता है सबका होता है एयरपोर्ट पे फर्स्ट एक परीक्षण यानी कोविड नाइन्टीन रिपोर्ट, उसी से आपका काम चल जाएगा, फिर आप अपने दुबई में अंदर प्रवेश कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले उनकी हम बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं एयरलाइन के वेबसाइट पर पोस्ट किए गए नवीनतम यात्रा अपडेट के अनुसार पूर्व कोविड टेस्ट परीक्षण अब यूएई निवासियों और लगभग 60 देशों के यात्रियों के साथ ही यूके जर्मनी के पर्यटनों के लिए अनिवार्य नहीं है। इन देशों के यूएई निवासियों के पास अब आगमन यानी एयरपोर्ट पर भी आप परीक्षण आप कोविड टेस्ट करवा सकते हैं। हालांकि दोहरे परीक्षण यानी एक आप अपने देश से लेके आएंगे, दूसरा एयरपोर्ट पे होगा, वो दोनों यूएई के लोगों पर भी लागू होता है। लेटेस्ट अपडेट देख लीजिए, Algeria, Armenia, Australia, Austria, Azerbaijan, Bahrain, Belgium, Bosnia Herzegovina, Brazil, Brunei, Bulgaria, Canada, चीन, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Hong Kong, Iceland, Indonesia, Ireland, Italy, Japan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Kuwait, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Macedonia, Malaysia, Maldives द्वीप, Mauritius, Netherland, New Zealand, Nigeria, Norway, Oman, Poland, Portugal, Saudi Arab, Serbia, Seychelles, Singapore, Romania, Somalia, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिणी Korea, Spain, Sweden, Switzerland, Taiwan, Thailand, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्टेट है New York, Washington DC, Boston, Chicago, Seattle. ये ऐसे 60 कंट्रीज़ हैं जिनमें वहाँ आपको मेडिकल इन कंट्रियों को करवाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा एयरपोर्ट पे आके ही डायरेक्ट ये मेडिकल करवा सकते हैं और दुबई में एंट्री हो सकती है। अब वो देश सुन लीजिए जिनमें दो मेडिकल की ज़रूरत है, उनमें जैसे इंडिया हो गया, पाकिस्तान, नेपाल, इन तरह से वो कौन से देश हैं जो अपने देश में रिपोर्ट लेके आएंगे तभी उनको वहाँ से एंट्री मिलेगी अपने देश से और फिर यूएई में मेडिकल दोबारा होगा। वो सुन लीजिए, अफगानिस्तान, अंगोला, अर्टेना अर्टीना, Bangladesh, Cambodia, Chile, Cote d'Ivoire, Croatia, Cyprus, check गणराज्य, जिबूती, मिस्र, Eritrea, Ethiopia, Georgia, Ghana, Greece, Guinea, Hungary, Bharat, Iran, Iraq, Israel, Jordan, Kenya, Lebanon, Malta, Moldova, Montenegro, Morocco, Myanmar, Nepal, Pakistan, Philippines, Romania, रूस, रवांडा, सेनेगल, स्लोवाकिया, सो, सोमालीलैंड, दक्षिणी Sudan, Sudan, Syria, Tajikistan, Tanzania, Tunisia, Tunisia, Turkmenistan, Uganda, Ukraine, संयुक्त राज्य अमेरिका में California, Florida, Texas, Uzbekistan, Vietnam, Zimbabwe और जिम्बाब्वे। ये ऐसे देश हैं जिनमें आपको अपने देश में ही एंट्री तब मिलेगी एयरपोर्ट पे, तब आप वहाँ पे कोविड टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव लेंगे और फिर आपका दुबई में एयरपोर्ट में दोबारा मेडिकल होगा। अब छूट की बात करें भाई, छूट किन किन लोगों को है तो वो भी आप देख लीजिए। 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को इसमें छूट दी गई है कोरोना में, या फिर गंभीर कोई विकलांग आदमी है जिसे उठा ही नहीं जाता बिना सहारे के, उनको कोविड नाइन्टीन परीक्षण से छूट दी गई है, बिना परीक्षण के वो आ सकता है। यूएई के नागरिकों मूल स्टेशन से दुबई जाने से कोविड नाइन्टीन पीसीआर टेस्ट करने से छूट दी गई है। दुबई पहुंचने पर उनका परीक्षण किया जाएगा। दुबई के लोग दुबई में जो रह रहे हैं वो दूसरे देशों में जाते हैं, उनको छूट है, वो जा सकते हैं। कौन सी प्रयोगशालाएं जो अधिकृत हैं वो देख लीजिए भाई। इमिरेट्स के अनुसार यात्री या तो यूएई सरकार द्वारा जो घोषणा की गई है उन्हीं से आपको मेडिकल करवाना है और विश्वसनीय प्रमाणित प्रयोगशालाओं में अपना कोविड टेस्ट पीसीआर परीक्षण करवा सकते हैं। यदि आप भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान से उड़ान भर रहे हैं तो आपको उड़ान पर स्वीकार किए जाने के लिए निर्देशित प्रयोगशाला जो मैंने पिछले वीडियो में बताया है वहीं से आपको करवाना होगा। यानी आईसीएमआर रजिस्टर्ड प्रयोगशाला है जो लैब जिसको बोलते हैं, यूएई सरकार द्वारा मान्य, उन्हीं से आपको करवाना होगा। अगर आप यूएई में एग्जाम देने की सोच रहे हैं एग्जाम से रिलेटेड, तो मैं बता दूं इसमें भी साफ साफ लिखा बोला है, एंटीबॉडी परीक्षण और घर परीक्षण किट सहित अन्य परीक्षण प्रमाण पत्र दुबई में स्वीकार नहीं किए जाते। यदि आप प्रस्थान करने से पहले एक एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको चेक इन करने के लिए अंग्रेजी या अरबी में एक आधिकारिक मुद्रित प्रमाण पत्र लाना होगा। एसएमएस या जटिल प्रमाण डिजिटल प्रमाण पत्र नहीं चलेगा। कई बार हम बोल देते हैं सर ये मोबाइल में मैसेज है या एसएमएस है, तो वो वो मान्य नहीं करेंगे। इससे रिलेटेड मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।